ये है Viltrox ब्रांड का पोर्टेबल मॉनिटर। जी हाँ, वही Viltrox ब्रांड जिसके आपने अक्सर लेंसेज जरूर देखे होंगे। और आज की वीडियो में गाइज मैं आपको इसी पोर्टेबल मॉनिटर के बारे में बताने वाला हूँ। ये एक ऐसा मॉनिटर है जिसको आप अपने कैमरा के ऊपर अटैच करके इजीली जो भी आप शूट कर रहे हैं वो सारे कंटेंट को देख सकते हैं। और कंप्लीट जो ये मॉनिटर है ये टच स्क्रीन ऑपरेटेड है, यानी कि आप बटन और टच स्क्रीन दोनों की मदद से इस मॉनिटर को जो है यूज कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो और देखते हैं ओवरऑल जो Viltrox का ये मॉनिटर है DC 550 Pro ये किस तरह से परफॉर्म करता है। और शुरुआत करते हैं सबसे पहले क्विक अनबॉक्सिंग से।
तो Viltrox का ये मॉनिटर आता है व्हाइट कलर की पैकेजिंग में और जैसे ही हम बॉक्स को ओपन करते हैं हमें बहुत ही अच्छी जो है पैकेजिंग देखने को मिलती है। बेसिकली एक जो है कैरिंग केस देखने को मिलता है जिसके अंदर जो है कंप्लीट हमें सारा कंटेंट देखने को मिलता है और क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। और जैसे हम इसको ओपन करते हैं तो ओपन करते ही सबसे पहले हमें देखने को मिलता है यूज़र मैनुअल, उसके बाद मिलता है माउंट करने के लिए एक अडेप्टर ताकि आप कैमरे के ऊपर या कहीं भी माउंट कर सकें। फिर मिलती है data cable USB to type C और फिर मिलती है HDMI cable camera के लिए और फिर आती है मॉनिटर की मेन यूनिट। तो इस तरह से गाइज हमें जो है ओवरऑल मॉनिटर देखने को मिलता है। इसको हम डिटेल में देखेंगे बाद में, but guys in the box हमें ये सभी कंटेंट देखने को मिलता है।
अब अनबॉक्सिंग के बाद बात आती है इसके डिजाइन और ओवरऑल यूजर इंटरफेस की, कंट्रोल की। इसको थोड़ा डिटेल में जानते हैं कि अगर हम इस मॉनिटर को प्रैक्टिकली यूज करते हैं तो हम किस तरह से इसको ओवरऑल यूज कर पाते हैं, टच स्क्रीन ऑपरेशन या फिर बाकी सारी चीजें किस तरह से परफॉर्म करते हैं और कैसे हम इसको अपने कैमरा के साथ कंट्रोल कर पाते हैं। आइए इस सारी बातों को डिटेल में जानते हैं।
तो Viltrox का ये मॉनिटर है कम्प्लीटली टच स्क्रीन और ऊपर हमें SD कार्ड का स्लॉट देखने को मिलता है जहां पे हम SD कार्ड को डाल के सारे लट्स को जो है इंस्टॉल कर सकते हैं। तो इस मामले में जो है बहुत ही बढ़िया ये आपके काम आ सकता है। अगर आप सिनेमेटोग्राफर है तो आप जो है इस तरह से मेमोरी कार्ड में अपने लट्स को लोड करके वापस इसमें इंसर्ट करके सारे इंस्टॉल कर सकते हैं और अप्लाई करके देख सकते हैं। और ठीक इसी के साइड में हमें तीन बटन देखने को मिलते हैं F1, F2, F3, जिसमें आप कस्टम जो है कोई भी फंक्शन सेट कर सकते हैं और मिलता है बैक का बटन। और सेम ऑपरेशन जो है आप टच से भी जो है सारे कंट्रोल कर सकते हैं, आपकी मर्जी, आप चाहे तो बटन से कर सकते हैं या फिर टच से कर सकते हैं। और साइड में हमें जो है टाइप सी की मदद से जो है पावर देने का ऑप्शन मिलता है या फिर आप डीसी से भी पावर दे सकते हैं। और हमें मिलता है Tripod का स्क्रू माउंट ताकि आप इसको माउंट भी कर सके Tripod पे। और नीचे की तरफ हमें H D M I in, H D M I out और हमें ऑडियो मॉनिटरिंग का जैक देखने को मिलता है Tripod माउंट के साथ में। पीछे की तरफ हमें जो है बैटरी का कंपार्टमेंट देखने को मिलता है। बैटरी साथ में नहीं आती, हमें अलग से लगानी होती है, तो मैं यूज़ करूँ डिजिटेक की बैटरी। तो इस तरह से आप यहाँ पे बैटरी लगा सकते हैं। और इस मॉनिटर के डिज़ाइन में मेरे को सबसे अच्छी बात यह लगी कि बहुत ही प्रैक्टिकल चीज़ों का ध्यान रखा गया है। लेट्स से अगर आप आउटडोर लोकेशन में हार्श सनलाइट में शूट करते हैं तो आपको इस तरह का इसमें कवर देखने को मिलता है जिसको हम इजीली डिटैच भी कर सकते हैं, जो मैं आपको आगे डिटैच करके दिखाऊंगा। लेकिन इस कवर का फ़ायदा ये है कि अगर आप सनलाइट में शूट करेंगे तो जो डायरेक्ट सनलाइट है वो डिस्प्ले पर नहीं आएगी और आप जो हैं ईजिली देख पाएंगे और इस तरह से आप वापस से इसको फोल्ड भी कर सकते हैं। अब बात आती है इसको डिटैच करने की, तो बहुत ही आसान है, आप सिंपली तीनों तरफ से इसको इस तरह से डिटैच करके रिमूव कर सकते हैं। चलिए गाइस अब करते हैं इसको अपने कैमरा के साथ कनेक्ट और मैं आपको डिटेल में दिखाता हूँ कि इसके यूजर इंटरफेस में हमें क्या-क्या फीचर्स देखने को मिलते हैं और कैसे आप इसको कंप्लीटली यूज़ कर सकते हैं। तो इस मॉनिटर में जब हम F1 button को प्रेस करते हैं तो हमें जो है फोकस पिकिंग जो है देखने को मिलते हैं। इसको हम चेंज भी कर सकते हैं, तो आपको फोकस पिकिंग ऑन करनी ऑफ करनी यहाँ पे डिपेंड करता है। फिर है सेंटर मार्क का बटन जो है F2, जिसमें आप सेंटर मार्किंग जो है कर सकते हैं। एंड फिर आता है F3 button, जिसमें हम बहुत सारी एडिशनल सेटिंग्स को एक्सप्लोर कर सकते हैं, जैसे कि वॉल्यूम बार हो गया, हिस्टोग्राम हो गया, वेक्टर हो गया। मान लीजिए आपको वॉल्यूम बार चाहिए, आप कुछ भी शूट कर रहे हैं, ऑडियो लेवल्स पे आपको देखना है तो आप यहाँ से एनेबल कर सकते हैं। फिर हिस्टोग्राम आता है, हिस्टोग्राम में जो है आप देख सकते हैं किस तरह की जो है कलर वैल्यूज़ आ रही है, एक्सपोजर कैसा है, आरजीबी हिस्टोग्राम चाहिए वो आप ले सकते हैं। उसके बाद आता है वेक्टर, अगर आप वेक्टर को एनेबल करना चाहते हैं तो ये जो है ना सारी चीज़ें, अगर आप एक सिनेमेटोग्राफर है, आपको नॉलेज है कलर ग्रेडिंग की या फिर कलर्स की, तो आप ज़्यादा इस चीज़ को समझ पाएंगे कि किस तरह से ये सारे टूल्स हमारे बहुत काम आते हैं। जैसे कि अगर आप अलग-अलग लट्स अप्लाई करना चाहते हैं, सी log, S log, V log, तो आप जो है अलग-अलग लट्स अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद आती है नेक्स्ट सेटिंग, जिसमें हमें जो है फोकस पिकिंग की एडिशनल जो है सेटिंग देखने को मिलती है। अगर आप और भी प्रिसाइजली करना चाहते हैं, इंटेंसिटी चेंज करना चाहते हैं, या फिर अगर आप ज़ेबरा को जो है चेंज करना चाहते हैं किस तरह से जो आपको दिखे, तो इस तरह के आपको अलग-अलग जो है टाइप ऑफ फोकस की सेटिंग्स यहाँ पे देखने को मिलते हैं, जिससे आप जो है प्रिसाइजली ये पता लगा सकते हैं कि किस तरह की कलर टोन और किस तरह का फोकस हमें देखने को मिलेगा। उसके बाद आती है कुछ एडिशनल सेटिंग्स, जैसे कि अगर आप फ्लिप करना चाहते हैं हॉरिजॉन्टली या फिर वर्टिकली। एंड नेक्स्ट पैनल है मार्किंग का, यानी कि अगर आप मार्कर को जो है थिक करना चाहते हैं वाइट या फिर ब्लैक, या फिर उसके कलर्स को चेंज करना चाहते हैं, तो आप मार्कर को एनेबल करके सेंटर मार्कर को इस तरह से उसकी सेटिंग्स को चेंज कर सकते हैं, कलर्स को चेंज कर सकते हैं। और अगर आप कॉम्पोजिशन के लिए ग्रिड लाइंस को एनेबल करना चाहते हैं, जैसे आप रूल ऑफ थर्ड जो है अप्लाई करना चाहते हैं कॉम्पोजिशन में, तो उसका भी आपको जो है सोल्यूशन इसमें मिलता है। इसके अलावा अगर आप अलग-अलग एस्पेक्ट रेशो में शूट करना चाहते हैं, जैसे कि सिक्सटीन इस टू नाइन या फिर हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल, इंस्टाग्राम के लिए, वो सभी जो है आपको रेशो इसमें देखने को मिलती है, जैसे कि four is to three, fourteen is to nine, sixteen is to ten, sixteen is to nine, ये आपको सारे जो है इसमें रेशो देखने को मिलती है। इनफैक्ट आप फुल रेशो भी शूट कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो ये जो आपको सारी सेटिंग्स इसमें देखने को मिलते हैं, जो बहुत हेल्प करते हैं एक सिनेमेटोग्राफर को। एंड गाइज अगर आप जूम करना चाहते हैं तो आपको जूम करने का सोल्यूशन भी मिलता है, जैसे one point four X, two X, four X, eight X, इस तरह के बहुत सारे जूम हैं। और उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट सेटिंग में, जिसमें हम brightness, contrast, saturation, hue, sharpness, backlight, colour temperature, ये सारे सेटिंग्स को एक्सप्लोर कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग जो है एडजस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप एडिशनली जो है इस मॉनिटर की सेटिंग्स को एक्सप्लोर करना चाहते हैं तो वो भी हमें बहुत तरह की देखने को मिलते हैं, जैसे कि fan speed, volume, मेन्यू, रीसेट, फंक्शन की, ये सारी सेटिंग आप कर सकते हैं। तो ये सारा जो है हमें कंप्लीट यूजर इंटरफेस इस मॉनिटर का हमें देखने को मिलता है।
इसके अलावा इस Viltrox मॉनिटर में मेरे को सबसे खास बात यह लगी कि हम इसको तीन तरह से पावर दे सकते हैं। सबसे पहला है पोर्टेबल बैटरी, दूसरा है यूएसबी टाइप सी कनेक्शन और तीसरा है डीसी पावर। इन तीनों पोर्ट की मदद से आप इसको इजीली जो है पावर दे सकते हैं। ऑल अप टू you कि आप इसको कैसे ऑपरेट करना चाहते हैं। और इसकी जो ओवरऑल क्वालिटी काफी अच्छी है, चाहे बिल्ड क्वालिटी की बात हो या फिर टच स्क्रीन की क्वालिटी हो, टच स्क्रीन जो है काफी अच्छी रिस्पॉन्सिव मेरे को लगी, एज सच को भी मेरे को लैग देखने को नहीं मिला। और ओवरऑल जो निट्स है वो भी काफी अच्छी है, मतलब ब्राइट डिस्प्ले। अगर आप आउटडोर लोकेशन में भी इस डिस्प्ले को यूज करते हैं तो आपको कोई भी एज सच प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। और being a professional content creator, सबसे ज्यादा चीज पोर्टेबल मॉनिटर को यूज करते वक्त जो हमारे काम आती है वो होता है ऑडियो मॉनिटरिंग और ब्राइटनेस। और इन दोनों चीजों का इसमें शॉर्टकट दे रखा जो मेरे को बहुत पसंद आया। Let's say guys, अगर मेरे को ऑडियो मॉनिटरिंग की वॉल्यूम बढ़ाने तो मैं सिंपली स्वाइप अप करके स्क्रीन पे जो है जल्दी से बढ़ा सकता हूँ। और सिमिलरली अगर मैं ब्राइटनेस बढ़ाना चाहता हूँ, बैकलाइट इसकी बढ़ाना चाहता हूँ, तो वो भी मैं स्वाइप अप करके बढ़ा सकता हूँ। मेरे को गाइस बार बार सेटिंग्स में जाके उस चीज को एडजस्ट करने की बिल्कुल भी नीड नहीं है, मैं दोनों को जो है शॉर्टकट तरीके से इजीली एडजस्ट कर सकता हूं। इसके अलावा इस मॉनिटर की प्रैक्टिकल यूसेज की बात करें तो इसमें एक चीज का बहुत ध्यान रखा गया है कि अगर आप हार्श सनलाइट में आउटडोर लोकेशन पे शूट करते हैं और इसका जो है हीट होने के चांसेस ज्यादा होते हैं तो इसके अंदर जो है फैन कंट्रोल का जो है आपको ऑप्शन देखने को मिलता है। आप फैन को मीडियम, लो, हाई तीन ऑप्शन पे जो है कंट्रोल कर सकते हैं। यानी कि अगर आपको लगता है कि आप जो है बहुत जो गर्मी वाला एनवायरनमेंट है उसमें शूट करने वाले हैं तो इसमें आप जो है फैन को तेज भी कर सकते हैं ताकि ओवरऑल जो मॉनिटर है वो ठंडा रहे। अभी सारी स्पेसिफिकेशन और सारी टेस्टिंग के बाद सवाल ये आता है कि इस मॉनिटर का प्राइस क्या है। तो गाइस प्राइस मैंने यहां पर मेंशन कर दिया, आप यहां से जो है प्राइस देख सकते हैं। इस प्राइस में जो है हमें मॉनिटर देखने को मिलता है। अगर आप एक ऐसा मॉनिटर चाहते हैं जो टच स्क्रीन से चलता हो और उसके अंदर बटन कंट्रोल्स भी हो और उसके अंदर जो है तीन पावर ऑप्शन हो और भी बाकी तरह के ऑप्शन हो, तो आप गाइज इस मॉनिटर को कंसीडर कर सकते हैं। एंड गाइज वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Stay tuned until next video.